देश भर में ईद उल अजहा यानी बकरीद का त्यौहार 21 जुलाई को मनाया जाएगा। दिल्ली जामा मस्जिद के नायाब शाही इमाम सैयद शाबान बुखारी ने ईद उल अजहा 21 जुलाई को मनाने की घोषणा की। इस बकरीद के बारे में शेख हुसैन ने अधिक जानकारी दी, जिस दौरान उन्होंने उनके यहाँ पाली हुई बकरियों की भी जानकारी दी।
बकरी ईद इस्लाम धर्म में सबसे अधिक मनाए जाने वाले त्योहारों में से एक है। बकरी ईद का दिन कुर्बानी के लिए याद रखा जाता है। इस दिन इस्लाम से जुड़ा हर शख्स खुदा के सामने सबसे करीबी को कुर्बान करता है। इसे ईद उल अदा के नाम से जाना जाता है। आमतौर पर हम सभी जानते हैं कि बकरी ईद के दिन बकरे की कुर्बानी दी जाती है। मुस्लिम समाज में बकरी को पाला जाता है, अपनी हैसियत के अनुसार उसकी देखरेख की जाती है और जब वो बड़ा हो जाता है उसे बकरी ईद के दिन अल्लाह के लिए कुर्बान कर दिया जाता है, जिसे फर्ज एक कुर्बान कहा जाता है। इसी के तहत शेख हुसैन के घर भी बकरियों को पाला जाता है, जिसकी जानकारी शेख हुसैन ने दी। इस दौरान उन्होंने बताया कि उनके यहाँ पर 200 से 240 किलो ऐसे अलग-अलग वजन की बकरियां हैं जिन्हें उन्होंने पाला है।
नहीं, ये जो ईद के बकरे हर साल हमारा बेटा है सोहेल अहमद करके, और उसको बहुत शौक़ है और ये सालों बकरे, ये सब पाले हुए बकरे हैं, यानी ख़रीद के लाए हुए नहीं है, सालों बकरे हैं। और वो कुछ यहाँ भी पालता है, कुछ हमारे खेत पे भी पलते हैं, कुछ और दूसरी जगह इंदौर में, कहीं राजस्थान में, कहीं सूरत में, इस तरीके के बकरे वो लेके रख लेता है वहाँ पर में, और वहाँ पर मैं पाल कर एक अच्छा है ना अच्छे जानवर जो है कुर्बानी होती है, कुर्बानी करता है। आज ये जो बकरे हैं ये कोई 220 किलो का है, कोई 240 किलो का है, कोई 180 किलो का है। तो ये बकरे इतने ऐसे वजनदार बकरे संभालना साल साल भर बड़ा बहुत यानी तकलीफ वाला काम रहता है, लेकिन उनको हम पालते हैं। पालने के बाद में इनको सभी चीज़ की यानी मतलब इनका पत्ता है, दूध है, कुछ मेवा, इनको सब इनके जो भी पोषण है वो खिलाते हैं। तीन चार लोग तो पूरे साल भर उन्हीं की सेवा में लगे रहते हैं।
इस दौरान उन्होंने बकरियों को दिए जाने वाले खुराक की भी जानकारी दी। बता दें कि इस इस्लामिक त्योहार के पीछे एक ऐतिहासिक तथ्य छुपा हुआ है, जिसमें कुर्बानी की ऐसी दास्तान है जिसे सुनकर ही दिल कांप जाता है। बात उन हजरत इब्राहिम की है जिन्हें अल्लाह का बंदा माना जाता है, जिनकी इबादत पैगंबर के तौर पर की जाती है, जिन्हें हर एक इस्लामिक द्वारा अल्लाह का दर्जा प्राप्त है, जिसे इस ओहदे से नवाजा गया उस शख्स का खुद खुदा ने इम्तिहान लिया था। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट।